देश में अब तक ओमिक्रॉन के चार हजार चार सौ इकसठ मामलों की पुष्टि हुई है। इसमें महाराष्ट्र में एक हजार दो सौ सैंतालीस, जबकि राजस्थान में छह सौ पैंतालीस, दिल्ली में पाँच सौ चौंसठ और कर्नाटक में चार सौ उन्यासी मामले शामिल हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि अब तक ओमिक्रॉन संक्रमित एक हजार सात सौ ग्यारह मरीज ठीक हो चुके हैं। इस बीच भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद ने एक बड़ी घोषणा की है। परिषद ने कहा है कि कोविड रोगियों के संपर्क में आए लोगों को जांच की जरूरत नहीं है जब तक कि वे अधिक उम्र के न हों या अन्य रोगों से ग्रस्त न हों। उन्होंने ये भी कहा है कि खांसी, बुखार, गले में दर्द, स्वाद और गंध की पहचान नहीं कर पाने और सांस लेने में परेशानी तथा सांस की अन्य तकलीफ होने पर कोविड जांच अनिवार्य होगी, जबकि अंतर्राष्ट्रीय यात्रा पर जा रहे व्यक्तियों तथा जलमार्ग और वायुमार्ग से भारत आ रहे यात्रियों की भी कोविड जांच अनिवार्य होगी। भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद ने कहा कि जीनोम सीक्वेंसिंग केवल निगरानी के लिए की जा रही है, उपचार के लिए जीनोम सीक्वेंसिंग आवश्यक नहीं है। इधर छत्तीसगढ़ में भी कोविड संक्रमण के नियंत्रण के लिए सभी जिला कलेक्टरों को नए दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। राज्य शासन द्वारा जिला कलेक्टरों को दिए निर्देश में ये स्पष्ट किया गया है कि जिले में ऐसे विशेष क्षेत्र जहां कोविड संक्रमण चार प्रतिशत या उससे अधिक है, वहां संक्रमण की रोकथाम के लिए उन क्षेत्रों को कैटेगरी ए में रखा जा सकता है। ये भी स्पष्ट किया गया है कि यदि कलेक्टर संपूर्ण जिले को कोविड संक्रमण की कैटेगरी ए में नहीं रखना चाहते हैं तो अपने जिले के ऐसे क्षेत्र जहां संक्रमण दर अधिक है, उन विकास खंडों को कैटेगरी ए में रख सकते हैं। उल्लेखनीय है कि कैटेगरी ए में ऐसे जिलों को रखा गया है जहां कोविड संक्रमण की दर चार प्रतिशत या उससे अधिक है। इन जिलों में रात के समय सभी प्रकार की गैर आर्थिक गतिविधियां रात्रि दस से सुबह छह बजे तक बंद रखे जाने के साथ साथ सभी स्कूल और आंगनबाड़ी केंद्र, लाइब्रेरी, स्विमिंग पूल एवं अन्य सार्वजनिक स्थान बंद रखे जाने के निर्देश दिए गए हैं। इसी तरह जांजगीर चांपा जिले में कोविड की तीसरी लहर की रोकथाम और सुरक्षा के लिए जिले में प्रतिबंधात्मक आदेश लागू किया गया है। इस दौरान जिला मुख्यालय जांजगीर में पुलिस व राजस्व अधिकारियों ने मार्च पास्ट कर प्रतिबंधात्मक आदेश का कड़ाई से पालन करने और कोरोना से सुरक्षा के प्रति जन जागरूकता के लिए फ्लैग मार्च का आयोजन किया। जिले के अतिरिक्त दंडाधिकारी लीना कोसम के नेतृत्व में एएसपी, एसडीएम सहित राजस्व व पुलिस अधिकारियों ने सायरन बजाते हुए पुलिस कंट्रोल रूम से नैला रेलवे स्टेशन, शारदा चौक, जांजगीर बस्ती, केरा रोड में फ्लैग मार्च का आयोजन किया। इस दौरान लोगों को कोरोना से सुरक्षा के लिए जारी गाइडलाइन का पालन करने की अपील की गई।